Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज हम करने जा रहे हैं you vs them. Next 48 hours में आपके कनेक्शन में क्या हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्या आपका कांटेक्ट हो सकता है, क्या रिकन्सिलिएशन हो सकता है, मुलाकात हो सकती है। ये सारी चीज़ें हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं आप लोगों के रिलेशनशिप में अगले 48 घंटों में, यानी अगले 2 दिन में क्या हो सकता है। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, सबके लिए ये रीडिंग ओपन है और बिल्कुल timeless है। ये रीडिंग जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो शुरुआत से पहले मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे और 6 कार्ड्स हम लेंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। ओके, सबसे पहले हमारे पास है out in the cold, service, ask for help, unavailable, abandoned और फिर एंजाइटी। सो, ये जो अबैंडन्ड और आउट इन द कोल्ड का कार्ड आया है और फिर अनअवेलेबल, आपके पर्सन इस वक्त आपको टाइम नहीं दे रहे हैं, आपको गोस्ट कर रहे हैं या आपसे बात नहीं कर रहे हैं, या वो आपसे कह रहे हैं कि वो बिज़ी हैं, या फिर आ, उन्होंने बस आपको अकेला कर दिया, अबैंडन कर दिया है और आप इस वक्त शायद आपको है ये एंजाइटी, आप एंक्शियस हैं और आपको हेल्प चाहिए कि मैं क्या करूं, कैसे पता लगाऊं कि ये इंसान क्या कर रहे हैं, क्या छुपा रहे हैं, कहाँ हैं। सो, आपकी बड़ी एक अनक्लियर सी सिचुएशन है, आपके पास क्लैरिटी नहीं है, आपके पर्सन का बिहेवियर कुछ अजीब है, वो आपको टाइम नहीं दे रहे हैं, आपको खुलकर बता नहीं रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, कहाँ बिज़ी हैं। सो, वो अवेलेबल नहीं है इस वक्त आपके लिए। ये भी हो सकता है कि ये इंसान इमोशनली अनअवेलेबल हैं, ये भी हो सकता है।
सो, आप परेशान हैं आई फील। अब हम ये देखते हैं कि आपकी करंट फीलिंग्स आपके पार्टनर के लिए क्या हैं, फिर हम उनकी करंट फीलिंग्स आपके लिए देखेंगे और फिर हम देखेंगे कि next 48 hours में आपके पर्सन क्या एक्शन लेंगे। सो, देखते हैं आपकी करंट फीलिंग्स क्या हैं। हमारे पास है एट ऑफ पेंटिकल्स। सो हो सकता है कि आप एक बहुत हार्ड वर्किंग इंसान हैं, आप अगर फीमेल भी हैं तो वर्किंग लेडी हैं, या नहीं भी हैं तो मे बी आपको कपड़े सीने का शौक़ है, आ, हाथ से कोई काम आप करती हैं, कुछ सीती हैं, मे बी किसी को वो जो मोती होते हैं उनके उनका नेकलेस बनाने का शौक़ है। हमारे पास है द डेविल, द चैरियट, बहुत सारे आ गए, ये हम नहीं लेंगे। वन मोर कार्ड स्पिरिट, मेरे व्यूअर की करंट फीलिंग्स क्या हैं। Page of cups, bottom of the deck पर हमारे पास है फाइव ऑफ वॉन्ड्स। यहाँ पर कैप्रिकॉर्न बहुत स्ट्रॉन्ग है, पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो भी। लेकिन मैं हमेशा आपसे ही कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो आई फील uh, अगर ये वाला पार्ट आपसे रेजोनेट नहीं करता तो फिर आज की रीडिंग आपकी नहीं होगी, बिकॉज़ ये आपकी एनर्जी है। सो, अगर आपकी एनर्जी रेजोनेट करेगी फिर ही आपने आगे देखना है इस रीडिंग को। सो, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपका कोई ट्रॉमा है आपकी लाइफ में, आपके पास्ट एक्सपीरियंसेस, कुछ ना कुछ ट्रॉमा, कोई चाइल्डहुड हो सकता है, अब डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं। हो सकता है कि आपको लगता हो कि आपके और बहन भाई जो हैं, आपके पेरेंट्स ने उनसे ज़्यादा प्यार किया, आपसे उतना नहीं किया, आपको निगलेक्ट किया गया हमेशा फैमिली में। <clears throat> ये एक ट्रॉमा हो सकता है कि आपको प्यार नहीं मिला आपकी फैमिली की तरफ से, आपको पैम्पर नहीं किया गया। सो, आप और लोगों को देखकर आपके दिल में ये चीज़ बढ़ती चली गई है, एम्प्टीनेस, और आपको लगा कि हर कोई आपको अबैंडन करता है, आपको छोड़ देता है। आपके पेरेंट्स में से हो सकता है कोई गुजर गया, उसका ट्रॉमा हो सकता है, कोई सिंगल पेरेंट के साथ बड़ा हुआ, <clears throat> ये ट्रॉमा हो सकता है। ये सारी आपसे रिलेटेड चीज़ें हैं और उसका अफेक्ट आपके इस कनेक्शन पर हो रहा है, बिकॉज़ आप अपने पर्सन को बहुत ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं और ये समझ रहे हैं कि आपके अंदर जो एक एम्प्टीनेस है वो आपके पर्सन फिल करेंगे, जो कि काफ़ी हद तक ठीक भी है, वो करते भी होंगे फिल जब आपके साथ होते होंगे, बट उसको फिल आपने ख़ुद करना है एज एन एडल्ट। अब ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि इन चीज़ों को आप हील करें। सो वो फिल नहीं करेंगे उस चीज़ को आपके लिए हमेशा। सो आपको ख़ुद से बहुत स्ट्रॉन्ग रहना होगा और इन चीज़ों को हील करना होगा। आप और लोगों में अपनी खुशी तलाश कर रहे हैं और लोगों से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो उस, उस स्पेस को फिल करें जो आपके अंदर एक आ चुकी है। सो आई डू फील कि कुछ ना कुछ ऐसा है आपकी लाइफ में जो सरफेस पर आ रहा है इस कनेक्शन की वजह से, जो स्पिरिट की तरफ से हाईलाइट हो रहा है कि आप उसको हील करें। तो कुछ ना कुछ ऐसा है आपके पेरेंट्स से रिलेटेड, आपके बचपन से रिलेटेड जो अभी तक हील नहीं हुआ है। एंड I do feel कि आप एक बहुत सेंसिटिव इंसान हैं, आप चीज़ों को फील करते हैं बहुत डीपली। सो, um, कोई बात है जिस पर आप सरेंडर करना चाह रहे हैं अपने पार्टनर के लिए? I feel आप दोनों की कोई बहस हुई है, कोई लड़ाई भी हुई है कुछ लोगों की। सो, आपने अपोलोजाइज़ या तो कर लिया है, फिर भी आपके पर्सन आपको अब सही रिस्पॉन्ड या तो नहीं कर रहे हैं, या आप सोच रहे हैं उनसे अपोलोजाइज़ करने का, इनिशिएट करने का। आप ये सोच रहे हैं कि ओके मैं अपनी गलती मान लूँ, मैंने उसको मना लेना है, मैंने अपनी गलती मान लेनी है, मैंने सरेंडर कर देना है। और अगर हमेशा आप ऐसा ही करते आ रहे हैं, अगर आपकी गलती नहीं है और फिर भी आप ऐसा कर रहे हैं, तो आप ये गलत कर रहे हैं। सो, अगर आपकी गलती नहीं है तो आपने नहीं इनिशिएट करना, क्योंकि आप सिखा रहे हैं उन्हें कि उन्होंने लॉन्ग टर्म में आपके साथ कैसे बिहेव करना है और आपको कैसे ट्रीट करना है। आप टीच कर रहे हैं लोगों को कि अगर आपकी गलती नहीं भी है तो वो एक्सपेक्ट करेंगे कि आप माफ़ी मांगें। सो ऐसा मत कीजिएगा, ऐसे मत सिखाएं उन्हें कि वो आपको ऐसे ट्रीट करें। सो अगर आपको लग रहा है कि आपकी गलती नहीं है तो आपने माफ़ी नहीं मांगनी, और अगर आपकी गलती है तो फिर आपने ज़रूर माफ़ी मांगनी है, ज़रूर इनिशिएट करना है। सो उसके अलावा I definitely feel कि आप बहुत ज़्यादा अपने पार्टनर के साथ अटैच्ड हैं। आप डेस्परेटली चाहते हैं कि इस कनेक्शन पर आप काम करें, इस कनेक्शन को आप सक्सेसफुल बना बनाना चाहते हैं। आपके जहन में कहीं ना कहीं ये भी है कि ये इंसान मेरी आखिरी होप है। ऐसे मत सोचें। I know आप बहुत ज़्यादा अटैच हैं अपने पार्टनर के साथ, आपको बहुत उनसे लगाव है, प्यार है, आपने समझ लिया है कि this is the end, but life goes on. कोई हो आपके साथ या ना हो, ज़िंदगी चलती है। कोई एक इंसान आपकी ज़िंदगी नहीं होता है, कोई एक चीज़ आपकी ज़िंदगी नहीं होती, ये सिर्फ पार्ट्स होते हैं हमारी ज़िंदगी के। हर इंसान अपना एक रोल प्ले करता है हमारी लाइफ में, वो हमारी ज़िंदगी नहीं होता। मैं इस मैंने ये काफ़ी दिन पहले भी अपनी एक रीडिंग में कह रही थी मैं। सो, uh, आप बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं, प्यार करते हैं अपने पार्टनर से। डेस्परेट uh, का वर्ड मैंने यूज़ किया। आप में से कुछ लोग हो सकते हैं, कुछ लोग नहीं भी हो सकते हैं, बट स्टिल I feel, मैं इसको नेगेटिव सेंस में नहीं कह रही हूँ, I just feel कि आप बहुत ज़्यादा चाहते हैं कि ये कनेक्शन सक्सेसफुल हो, पूरे दिल से चाहते हैं। आपकी रूह, आपका दिल, आप हर तरह से इन्वेस्टेड हैं इस कनेक्शन में। सो आप चाहते हैं कि ये कनेक्शन सक्सेसफुल हो। आप हर तरह से झुकने के लिए तैयार हैं, सेक्रीफाइस के लिए, कॉम्प्रोमाइज़ के लिए तैयार हैं इस कनेक्शन में। अभी हम देखते हैं कि आपके पर्सन का क्या आपके लिए बिहेवियर है, फिर उसके अकॉर्डिंग हम इस पर बात करेंगे। बट I feel कि आप पूरी जान लगाना चाहते हैं इस कनेक्शन के लिए।
आप बहुत अटैच्ड हैं, आपको लगता है कि एक दिन भी उनके बिना आपका नहीं हो सकता। वो हैं तो आप खुश हैं, वो नहीं हैं तो आप नहीं हैं। सो, यहाँ पर कोई ना कोई आपका चाइल्डहुड इशू नज़र आ रहा है मुझे, जिससे आपको हील करने की ज़रूरत है। और ये अबैंडन्ड हो सकता है बचपन में आपके पेरेंट्स में से किसी ने आपको अबैंडन किया, आपके फादर ने या आपकी मदर ने। कोई लिटरली सर्विस में हो सकता है, आर्मी में, पुलिस में। ये बहुत कम लोगों के लिए मैसेज था, सबके लिए नहीं था। हो सकता है कि आपके फादर आपकी मदर को आपको छोड़कर चले गए बचपन में। सो आपके दिल में कहीं ना कहीं वो चीज़ है अभी भी। ऑब्वियसली आपने जैसे जैसे ग्रो किया, आपने और लोगों को, बच्चों को देखा अपने पेरेंट्स के साथ बड़ा होते हुए, आपके दिल में वो एक स्पेस, खला एक हमेशा रहा। सो लेट्स सी आपके पर्सन की आपके लिए क्या फीलिंग्स हैं। क्या वो भी दिलो जान से आपके साथ चलना चाहते हैं? उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस कनेक्शन के बारे में? स्पिरिट। सो हमारे पास है द मून। सो उनका जो भी पॉइंट ऑफ व्यू है वो बहुत हिडन है। मे बी ये इंसान बड़े सीक्रेटिव हैं, बट आई डू फील कि ये इंसान बड़े सेंसिटिव और इमोशनल भी हैं with the moon card. Let's see अभी और हमारे पास क्या आता है। Wow, two of cups. Spirit, उनकी फीलिंग्स मेरे व्यूअर के लिए क्या हैं? हम्म, the tower, ten of cups, Pisces, Cancer, Scorpio. Wow, यहाँ पर तो बहुत ही इमोशंस हैं। सो इसीलिए आप भी बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं। आ, आपके प्यार में थोड़ा ऑब्सेशन भी नज़र आता है, बट आपके पर्सन के अंदर वो वाला ऑब्सेशन नहीं है। मैं बैड सेंस में नहीं कह रही हूँ ये, आपका प्यार का अंदाज़ थोड़ा डिफरेंट है, थोड़ा सा क्लिंगी से हैं आप, डोंट माइंड जो मुझे फील हुआ, जो मुझे नज़र आया इस रीडिंग में। आपके पर्सन थोड़े से डिफरेंट हैं। बॉटम ऑफ द डेक पर हमारे पास है the empress, but they simply adore you and admire you, चाहे आप मेल हो या फीमेल, ये एम्प्रेस की एनर्जी आपकी है। They really really love you. But ये जो मून कार्ड हमारे पास आया है, इसका मतलब ये है कि आपके पर्सन एक्सप्रेस नहीं करते हैं। सो, uh, बहुत ज़्यादा फीलिंग्स और इमोशंस हैं यहाँ पर इन्वेस्टेड। आपके पर्सन भी आपके ऊपर बहुत इन्वेस्टेड हैं, हर लिहाज से वो फील करते हैं कि uh, उन्होंने भी अपना टाइम और अपनी एनर्जी इस कनेक्शन को दी है और वो आगे भी देना चाहते हैं। और वो ये सोचते हैं कि आपने लाइफ में बहुत <clears throat> एक्सक्यूज़ मी सेक्रीफाइसेस किए हैं, लाइफ में एक स्ट्रगल थी आपके ना। सो, मुझे यहाँ पर अगेन फील हो रहा है कि मे बी आप में से कोई सिंगल पेरेंट के साथ बड़ा हुआ है। सो, आपकी ज़िंदगी की स्ट्रगल आपके पार्टनर ने देखी है और वो नहीं चाहते कि आप उस स्ट्रगल में से दोबारा गुजरें।
ये इंसान ये समझते हैं कि आप बहुत ज़्यादा डिज़र्व करते हैं, आप बहुत ज़्यादा प्यार, आप बहुत ज़्यादा डिज़र्व करते हैं, आप एक बहुत डिज़र्विंग इंसान हैं, आपको दुनिया की हर खुशी मिलनी चाहिए, ये इंसान ये सोचते हैं। सो ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं, ख्वाब सजाते हैं आपके लिए। और मे बी उन्होंने ख़ुद से भी कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो इतने ख्वाब सजाएंगे किसी के लिए, इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाएंगे किसी कनेक्शन में। बट ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, उनके लिए आप बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उनके लिए आप उनका फ्यूचर हैं। हो सकता है ये रीडिंग आप अपने हस्बैंड के लिए देख रही हों या अपनी वाइफ के लिए देख रहे हों। सो ये इंसान आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं और चाहते हैं कि आपसे उनके बच्चे हों। अगर ऑलरेडी आप लोगों के बच्चे हैं, मे बी एक और बेबी वो चाहते हैं कि हो आप लोगों का। सो एनीवे, uh, ये इंसान अपने इमोशंस uh, एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं। ये इंसान थोड़े सीक्रेटिव भी हैं। इस वक्त ये इंसान आपसे मे बी कुछ छुपा रहे हैं और मे बी वो आपके लिए कोई सरप्राइज़ प्लान कर रहे हैं छोटा सा, और वो आपसे छुपा रहे हैं। ये जो अनअवेलेबल का कार्ड है और हमें नज़र आया, पहले हम बात कर रहे थे कि ये इंसान आपसे बात नहीं कर रहे हैं, आपको कह रहे हैं कि बिज़ी हैं, मे बी आपसे कुछ छुपा रहे हैं जो हम पहले बात कर रहे थे। सो ये वही एनर्जी हो सकती है कि ये इंसान में भी आपके साथ स्पेशल कोई डिनर प्लान कर रहे हैं, आपसे मिलने का कुछ uh, कर रहे हैं प्लान, कोई गिफ्ट कुछ अनएक्सपेक्टेड वो आपके लिए प्लान कर रहे हैं और आपसे ये हिडन है और ये आपके लिए सरप्राइज़ होगा, आपको बहुत खुशी देगा उनका ये जेस्चर, I feel, जो भी वो ये प्लान कर रहे हैं। और इसीलिए वो शायद आपसे दूर दूर हैं, आपको टाइम नहीं दे रहे हैं, आपको कह रहे हैं बिज़ी हैं और वो अचानक से आपको सरप्राइज़ देना चाहते हैं। सो ये आपके लिए बड़ा अनएक्सपेक्टेड होगा, बड़ा ही शॉकिंग होगा, लेकिन आपको बहुत खुशी होगी जब ये इंसान आपको ये सरप्राइज़ देंगे। कुछ बहुत बड़ा नहीं है, बट I feel कि ये जो भी वो प्लान कर रहे हैं बहुत स्वीट है, बहुत दिल से है और आपको बड़ी खुशी होगी। मुझे uh, कोई हिंट भी नहीं मिल रहा कि वो क्या प्लान कर रहे हैं, सिर्फ इतना ही कुछ लोगों के लिए है कि सरप्राइज़ डिनर हो सकता है या मूवी मूवी पे ले जाएं आपको, ये भी हो सकता है, बट कुछ प्लान कर रहे हैं आपके लिए। सो I feel कि आपके पर्सन के अंदर, उनके दिल में आपके लिए बहुत इमोशंस हैं और ये सारे इमोशंस उन्होंने कभी भी आपके साथ एक्सप्रेस नहीं किए हैं। वो आपको ये ज़रूर बताते होंगे कि वो आपसे प्यार करते हैं, आपको मिस भी करते हैं, बट डीप डाउन जो वो फील करते हैं ना ट्रूली आपके लिए, कि आपकी जो जगह है उनकी ज़िंदगी में, आ, आप किस किस तरह उन्हें हील करते हैं, किस किस तरह वो आपसे अटैच्ड हैं और क्या-क्या उनकी एक्सपेक्टेशंस हैं इस कनेक्शन से और वो क्या समझते हैं आपको अपना।
वो चीज़ें बहुत डीपर लेवल पर जो वो आपके लिए सोचते हैं वो कभी आपसे शेयर नहीं किया है उन्होंने, वो उनके दिल में ही है। बट आई डू फील कि ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं और आप भी इनसे बहुत अटैच्ड हैं एंड यू वांट कि हर हाल में ये कनेक्शन वर्क करे और आपके पर्सन भी ये चाहते हैं। लेकिन डिफरेंस ये है कि आपके पर्सन ने थोड़ा सा आप कह लें कि डेस्टिनी पर छोड़ा हुआ है। जैसे आप ये सोच रहे हैं ना, आप ये सोच रहे हैं कि I will make it happen, मैंने ये चीज़ कर देनी है, मैंने करना है, मैंने अपनी एफर्ट से जान लगा कर कनेक्शन को सक्सेसफुल करना है। अब यहाँ पर थोड़ी सी आपके पर्सन की जो थिंकिंग है वो डिफरेंट है। वो ये सोचते हैं कि डिवाइन इंटरवेंशन होगी, वो ये सोचते हैं कि हमारी डेस्टिनी हमारे लिए कुछ करेगी, हमें फ्लो के साथ जाना है ज़िंदगी के। आपके पर्सन का थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू ये है। सो, इस हवाले से आप दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है सोच में, लेकिन पॉइंट एक ही है कि आप दोनों एक दूसरे से जुड़े रहना चाहते हैं, एक दूसरे के साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं, बट उसके लिए आप हर लेवल तक जाने के लिए तैयार हैं। आपके पर्सन भी कोशिश तो पूरी करना चाहते हैं, बट कहीं ना कहीं they want to go with the flow. ये आपके पर्सन का माइंडसेट है। सो, देखते हैं कि अगले 48 आवर्स में आपके पर्सन कोई एक्शन लेंगे या नहीं। क्या वो कोई एक्शन लेंगे स्पिरिट अगले 48 घंटों में? Okay, we have woman holding a heart, number 44। So बड़ा, बड़ी जेंटल लविंग एनर्जी है, बड़ी जेनरस एनर्जी है। अगले 48 घंटों में जो भी उन्होंने प्लान किया हुआ है, पॉसिबिलिटी है कि वो आपको बता देंगे, आपसे शेयर कर लेंगे। आपके लिए बहुत ज़्यादा प्यार, एडमिरेशन नज़र आ रही है आपके पर्सन की आंखों में। कि दो कार्ड्स हमारे पास और आ गए हैं। सो, हमारे पास है सिक्स्थ चाक्रा जो कि थर्ड आई चाक्रा है, and door to personal healing and happiness, number 34। So I feel कि आपके पर्सन कोशिश करते हुए नज़र आ रहे हैं इस कनेक्शन को हील करने की। And with this third eye chakra आपके पर्सन आपसे कनेक्टेड हैं। आई रियली फील कि आप दोनों के दरमियान एक साइकिक कनेक्शन भी है। आप साइकिक हो सकते हैं, आप कुछ सेंस कर रहे हैं कि आपके पर्सन में भी आपसे बात करने वाले हैं, आपसे कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं, मे बी आप सेंस कर रहे हैं कुछ ना कुछ। सो वो आपकी इंटुइशन आपको गाइड कर रही है। आई फील आपके पर्सन भी आ, अपनी इंटुइशन से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। आ, बहुत जेंटल एनर्जी में हैं, आपके साथ कनेक्टेड नज़र आ रहे हैं मुझे स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा। आपको फील होगा आपके पार्टनर आपके साथ हैं। सो आपको एनर्जेटिकली फील होगा एक जेंटल वाइब, एक एनर्जी आपको फील होगा जैसे आपके पर्सन आपसे बात कर रहे हैं।
हो सकता है आप किसी काम में मसरूफ़ हो लेकिन अचानक आपके जहन में ऐसे थॉट आए आपके पर्सन की, अचानक से, जब आप चाह भी ना रहे हों उनके बारे में सोचना, लेकिन अचानक से थॉट आए काम के दरमियान में, सो समझ आएगा कि वो आपसे कनेक्ट कर रहे हैं एनर्जेटिकली। बट कुछ लोगों के लिए आई फील कि आप लोग फिज़िकली मिल भी सकते हैं, क्योंकि ये जो टू ऑफ कप्स है ये फिज़िकल मीटिंग नज़र आ रही है कुछ लोगों की, फेस टू फेस मुलाकात हो सकती है आपकी नेक्स्ट 48 आवर्स में। रिकन्सिलिएशन भी with this door to personal healing and happiness. और ये भी हो सकता है कि अगर उनका कोई पर्सनल इशू चल रहा था उसको रिजॉल्व कर लेंगे आपके पर्सन। हो सकता है किसी पर्सनल इशू की वजह से, किसी फैमिली या वर्क इशू की वजह से वो आपसे बात ना कर रहे हों, वो रिजॉल्व हो जाएगा। सो वो क्या एक्शन लेंगे स्पिरिट नेक्स्ट 48 आवर्स में? उनका एक्शन क्या हो सकता है नेक्स्ट 48 आवर्स में spirit? One more card next 48 hours में। ओके, सो हमारे पास आ गया है ऑल दैट ग्लिटर्स, नंबर 16 है ये, और फिर है unfinished symphony number 10। So I really feel कि आपके पर्सन को बड़ा इनकम्प्लीट महसूस हो रहा है आपके बिना। दे रियली फील कि वो बिल्कुल अधूरे हैं, और ऑब्वियसली आपको भी यही फील होता है कि आप इनकम्प्लीट हैं उनके बिना। सॉन्ग्स के थ्रू हो सकता है कि आप कनेक्ट करें नेक्स्ट 48 आवर्स में, सॉन्ग्स के थ्रू, एनर्जेटिकली जैसे मैंने आपको पहले बोला उस तरह से, और कुछ लोगों की फिज़िकली मीटिंग भी हो सकती है। सो आई रियली फील कि इस कनेक्शन की जो गुडनेस है, जो चार्म है, वो अभी भी बरकरार है, यानी वो ख़त्म नहीं हुआ है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि वो स्पार्क, वो पैशन जो था वो कहीं ना कहीं खो गया है, ऐसा नहीं है, वो सब अभी भी है इस कनेक्शन में। हो सकता है आपके पर्सन आपको कोई सॉन्ग भेजें व्हाट्सएप के ज़रिए, कोई सॉन्ग डेडिकेट करें। हो सकता है वो आपसे बात ना करें लेकिन आपको कोई सॉन्ग भेजें, या मे बी आपने उन्हें भेजा हो जिसमें आपकी फीलिंग्स एक्सप्रेस हो रही हों। मुझे ऐसी बड़ी वाइब आ रही है कि राब्ता आप करने वाले हैं। आपके पर्सन तो करना चाहते हैं राब्ता, लेकिन उनसे पहले आप कर लेंगे राब्ता, मुझे ये फील हो रहा है। You deserve love, you are lovable. One more card spirit, next 48 hours में क्या एक्शन ले सकते हैं मेरे व्यूअर के लिए वो? One card, One card spirit, वो क्या एक्शन ले सकते हैं? सो आई फील के ओप्स, एक्शन आप ही लेते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं ज़्यादा। आई फील आप इनिशिएट कर लेंगे, आप नहीं भी करेंगे तो वो कर लेंगे, लेकिन उसमें डिले भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए, बट हो जाएगा आपका राब्ता। So you deserve love, you are lovable. Obviously ये इंसान ये तो फील करते हैं कि आप बहुत ज़्यादा प्यार डिज़र्व करते हैं। सो ये जो अट्रैक्शन है, आई रियली फील कि आप दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। आपके पर्सन भी चाह रहे हैं कि आपको अट्रैक्ट कर लें, मैनिफेस्ट कर लें। कोशिश उनकी है कि आप उनकी तरफ आ जाएं, आपकी भी कोशिश है कि वो आपकी तरफ आ जाएं। आप दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। सो ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी है एंड ऑफ कोर्स आप दोनों के दरमियान एक बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन भी है। जैसे इस पे लिखा है, इस पे लिखा है you attract romantic love by enjoying this moment fully. So अगर आपको आपके पार्टनर के साथ मुलाकात का चांस मिलता है, उस मोमेंट को आपने फुली इंजॉय करना है, प्रेजेंट रहना है उस मोमेंट में, तो आप और ज़्यादा लव रोमांस अपनी ज़िंदगी में अट्रैक्ट करेंगे। बट एक अट्रैक्शन भी है, ऑब्वियसली बहुत अट्रैक्शन है आप लोगों के दरमियान, इसका ये मतलब भी है। सो आई फील के आपके पर्सन से ज़्यादा मुझे आप नेक्स्ट 48 आवर्स में उनसे कांटेक्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं। लेट्स सी आपके लिए क्या गाइडेंस है। आपने अगर ना किया तो आपके पर्सन भी आपसे कांटेक्ट कर लेंगे, बट उसमें टाइम भी लग सकता है। बट जैसा मैंने कहा इट डिपेंड्स, क्योंकि बहुत से लोग ये रीडिंग देख रहे हैं, कुछ लोगों के लिए मुलाकात भी हो सकती है। It is important right now to take a step back and spend some time alone. Instead of placing your focus on another, now is the time to give to yourself. इस पर बड़ा क्लियर मैसेज आ गया है कि आपने इनिशिएट नहीं करना है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप कांटेक्ट कर लेंगे, आपने कांटेक्ट नहीं करना। It is very important right now कि आप पीछे हटें थोड़ा सा, अपने ऊपर टाइम लगाएं, एनर्जी लगाएं, अपना फोकस अपने पार्टनर पर मत रखें। And then sacred union, wow, honor and treasure your relationship for it is truly sacred. So एक बड़ा सेक्रेड कनेक्शन है, खूबसूरत कनेक्शन है, और ये जो सेक्रेड यूनियन है, आई जस्ट फील कि सोल टू सोल आप बड़ा कनेक्ट कर रहे हैं। जैसा मैंने पहले कहा, एनर्जेटिकली आप कनेक्ट कर रहे हैं नेक्स्ट 48 आवर्स में, आप यूनियन में हैं, आपको फील होगी एक जेंटल प्रेजेंस आपके पर्सन की। बट कुछ लोगों का यूनियन भी हो सकता है, मुलाकात भी हो सकती है नेक्स्ट 48 आवर्स में, बट आपने इनिशिएट नहीं करना, मुलाकात हो, बात हो या ना हो, आपने नहीं करना, ये इंसान खुद करेंगे, क्योंकि इस पे क्लियरली लिखा है टेक अ स्टेप बैक, पीछे हट जाएं थोड़ा सा।
सो इस पर लिखा है यस, इसका मतलब यह है कि चीज़ें बेहतर होंगी। And be assertive, be clear, आपको लाइफ में क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए है, आपकी इंटेंशंस क्लियर होनी चाहिए, कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए आपको। एंड I do feel कि आप बहुत क्लियर हैं इस मामले पर कि आप चलना चाहते हैं, आप पूरी एफर्ट लगाना चाहते हैं इस कनेक्शन के लिए, बट अपने पार्टनर को भी अलाउ करें कि वो भी ज़रा एफर्ट डालें। खाली आप नहीं, उनके अंदर भी यही वाला जज्बा होना चाहिए आप वाला। सो थोड़ा उन्हें भी आप अलाउ करें कि वो भी लेवल अप हों। सो, अब हम आपके येस एंड नो क्वेश्चन पर आएंगे। आप अपना येस एंड नो क्वेश्चन अपने जहन में रखिएगा। इसको मैं सेंटर में कर दूं। ओके, सो हम देखेंगे आपका क्या आंसर आता है। सात लेटर्स और नंबर्स होंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है, life path number, house number, car number. तो शुरू करते हैं आपके येस एंड नो क्वेश्चन से। नो, इसको दोबारा से करेंगे, इसमें अटक गया। ओके, सो हमारे पास आ गया है H nine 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 O D V Z. Okay, आपका आंसर आया है डेफिनेटली बी। आपका आंसर है यस, इट्स डेफिनेटली। नेक्स्ट है I J N X two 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 C four four four, number seven N Y M Z two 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 K U A S M, number six A L B G S W V Y Z W V eight V T J and C. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.